Literature review के चैप्टर का तीसरा section synthesis of previous research है। इसमें हम आपके प्रपोज्ड रिसर्च टॉपिक पे जो इससे पहले रिसर्चेज हो चुकी हैं उन रिसर्चेज का रिव्यू लिखते हैं। इसमें दो तीन बातें जो जहन में रखने वाली हैं कि देखिए, रिसर्च पिछली रिसर्चेज की समरी प्रेजेंट करना इस सेक्शन का मकसद नहीं है, या यूँ कह लें कि कुल मकसद इतना नहीं है। मैं ये नहीं बताने के लिए ये सेक्शन लिखता कि इस मौजू पे फ़लाने ने ये रिसर्च की और उसने ये फाइंडिंग दी, दूसरे ने ये रिसर्च की और उसने ये फाइंडिंग दी, उनकी फाइंडिंग्स की इन्वेंट्री नहीं बनाना चाहता। मैं इस सेक्शन को अपने रिसर्च क्वेश्चंस के साथ एसोसिएट करके पढ़ता हूँ या देखना चाहता हूँ। तो लिहाजा सबसे पहले ये दुरुस्त है कि आपने इस सेक्शन में वो अपने फील्ड की डेवलपमेंट्स का ज़िक्र करना है, लेकिन फील्ड की डेवलपमेंट्स का ज़िक्र अपने रिसर्च क्वेश्चंस के तनाजुर में करना है। स्टैंड अलोन तरीके से समरी फाइंडिंग्स की दूसरों की नहीं लिखनी। अदरवाइज़ देखिए, अगर मैं ये ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले लूँ कि मैं इस मौजू पे होने वाली पहली तमाम रिसर्चेस की समरी बयान करूँगा, तो ये बात तो कभी ज़िंदगी भर मैं ख़त्म नहीं कर सकता। ना कभी मेरे नज़र से वो तमाम रिसर्चेस गुजरनी है, ना मैं कभी ये दावा कर सकता हूँ कि मैंने तमाम रिसर्चेस को समराइज़ कर दिया है। लिहाजा ये इसका मकसद नहीं है, समराइज़ करना नहीं है। हाँ, समरी प्रेजेंट करनी है, लेकिन सिर्फ वो वाली जो मेरे रिसर्च क्वेश्चन से रेलेवेंट है और कनेक्टेड है। ऐसा करने के दौरान आपको लिटरेचर में गैप्स का पता चलता है। आपको ये पता चलता है कि जिस प्रॉब्लम को मैं आज स्टडी करने जा रहा हूँ पहले से स्टडी होता आ रहा है, लेकिन इसके बावजूद इस प्रॉब्लम का कोई तशफ़ी हल अभी तक नहीं हुआ। उसके उसके पीछे वजह कहीं पिछली रिसर्चेस में किए जाने वाले काम में कोई ऐसी कमी तो नहीं रह गई कि जिसको एड्रेस किया जाए तो शायद ये मसला हल हो जाए। ये आपको इस पढ़ने के अमल के दौरान समझ आती है। जब आप दूसरे लोगों के रिसर्च के मेथड्स को पढ़ते हैं, उनके क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, उनके डाटा कलेक्शन के टूल्स को एनालाइज देखते हैं, फिर उससे आगे आप उसके रिज़ल्ट इन्फर करने के तरीक़ों पे बहस करते हैं, तो ये आपको गैप्स नज़र आते हैं।
आप इसके ज़रिए से दूसरों की स्टडीज़ को एक तरह से एवेल्युएट करते हैं मुख्तलिफ़ पहलुओं में से, जिनमें से एक पहलू मेथडोलॉजिकल पार्ट है उसका। आपको उनकी स्ट्रेंथ्स, वीकनेसेस, कंट्रोवर्सीज ये समझ आती हैं और इसके नतीजे में अगेन आप इस सेक्शन को अगर ज़्यादा क्लैरिटी से लिखना चाहते हैं तो अपने रिसर्च क्वेश्चन से हेडिंग इन्फर कर लीजिए कि आपके रिसर्च क्वेश्चन को अगर हेडिंग में कन्वर्ट किया जाए तो क्या बनता है, और फिर उस मौजू पे आप देखिए कि प्रीवियस लिटरेचर क्या कहता है और वहाँ से आपको नज़र आए कि इसमें गैप क्या है, तो उसको इनलिस्ट करिए और इसको कनेक्ट करिए कि ये गैप आप कैसे फिल करेंगे। इस गैप को फिल करने की डेमोन्स्ट्रेशन आप अपने मेथडोलॉजी के चैप्टर में देंगे, लेकिन यहाँ पे उस गैप को आइडेंटिफाई करेंगे। अच्छा, इस सेक्शन में सिंथेसिस ऑफ प्रीवियस रिसर्च जब जिसको हम कहते हैं, अब आपका ताल्लुक किताब से नहीं है, ये आप इससे पहले इस मौजू पे पब्लिश्ड होने वाली रिसर्चेस जो हैं उनको सामने रखते हुए आप इसका फ़ैसला करेंगे। अब आपने किताब, पिछले दो सेक्शंस में मैंने आपसे कहा कि आप किताब में से वो निकालेंगे, वो प्रीवियस रिसर्च से नहीं निकलेगा। अब ये वाला हिस्सा जो थर्ड पार्ट है Literature Review के चैप्टर का, ये टोटली पुरानी इससे पहले होने वाली रिसर्चेज में से निकलेगा और वहाँ से आप ये इन्फॉर्म इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे और गैप आपको इसी जगह से नज़र आना है। तो अगर मैं इसको सम अप करूँ तो देखिए, पहला सेक्शन आपके वेरिएबल्स को डिफाइन करने में कंक्लूड होता है। दूसरा हिस्सा जो था इसका, वो आपके रिसर्च का जो फिनोमेना है, जो आपके टॉपिक में अमूमन पहला लफ्ज़ होता है रिलेशनशिप, डिफरेंस, इम्पैक्ट, इफ़ेक्ट, वो वाला जो लफ्ज़ आपकी स्टडी के फिनोमेना के लॉजिकल होने पे कंक्लूड होता है। और तीसरा सेक्शन इस फिनोमेना और इन वेरिएबल्स को इस्तेमाल करते हुए जो लोगों ने पहले रिसर्चेस कर रखी हैं उनकी फाइंडिंग्स की स्टडी में से गैप आइडेंटिफाई करने के काम आता है। तो तीनों सेक्शंस के अपने यूनिक पर्पस हैं, जिसके बाद आपका Literature Review का कंपोनेंट मुकम्मल होता है। और रीडर के लिए लॉजिकल एंड ये है कि जब वो आपके इन तीनों सेक्शंस के कंक्लूजन्स को पढ़े तो उसको ऑब्वियस बात जो अगली ज़हन में आनी चाहिए कि अब जो मैंने करना है उसकी मेथडोलॉजी उसके ज़हन में तरतीब पा चुकी हुई हो। तो इस तरह से आप इस सेक्शन को कंक्लूड करते हैं।